हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक Breaking News है Adani Enterprises के एफपीओ को लेकर। जी हां दोस्तों, काफी लोगों के मन में ये सवाल था कि जो अभी Adani Enterprises का शेयर है उसका दाम तो है एफपीओ प्राइस से नीचे आ गया है, तो क्या अब ये आईपीओ कैंसिल हो जाएगा या पोस्टपोन हो जाएगा या इसके अलावा इसके प्राइस बैंड में चेंजेस आ जाएंगे, मतलब या इसकी डेट वगैरह आगे चली जाएगी, तो क्या होगा Adani Enterprises के एफपीओ का? तो अभी मैंने एक न्यूज पढ़ी मनी कंट्रोल और ईटी नाउ पर कि Adani Enterprises ने यह अनाउंस किया है कि जो उसका एफपीओ है, मतलब फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर है, उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। जी हाँ दोस्तों, उसके शेड्यूल मतलब उसकी डेट वगैरह के अंदर भी कोई चेंजेस नहीं होंगे और उसका जो प्राइस बैंड है उसके अंदर भी कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। ये अभी की खबर है, लेटेस्ट खबर है। और ये जो खबर है इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करवा दी है, आप भी जाकर पढ़ सकते हैं। मतलब उन्होंने इसके अंदर कहा है कि वो पूरे कॉन्फिडेंट है अपने एफपीओ के सक्सेस को लेकर, और उसके अलावा इनकी स्टेक होल्डर्स, बैंकर्स, इन्वेस्टर्स, उन सभी को इन पे पूरा विश्वास है, मतलब ये उनका कहना है। तो ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी, जो इनके प्रमोटर्स हैं उनको खुद को इतना विश्वास है अपने एफपीओ को लेकर, अपनी कंपनी को लेकर, जिससे क्या है कि बाकी जो इन्वेस्टर्स हैं उनका विश्वास और ज़्यादा बढ़ जाता है इस कंपनी के अंदर। तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि ये काफ़ी अच्छा कदम है। मतलब इतने दबाव के बावजूद, इतना क्रैश होने के बावजूद भी इतना स्ट्रांग डिसीजन लेना, ये अपने आप में भी बहुत बड़ी बात है। और प्रमोटर खुद अपनी कंपनी पर विश्वास जताएगा तो बाकी इन्वेस्टर्स को भी हौसला मिलेगा। मतलब Hindenburg Report आ गई है, मार्केट क्रैश हो गया, इनके शेयर क्रैश हो गए हैं, उसके बावजूद भी ऐसा स्ट्रांग डिसीजन कि एफपीओ मतलब फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। तो ऐसी छोटी छोटी चीजें जो है कंपनी को काफी आगे ले जाती है और इन्वेस्टर्स को विश्वास भी होता है। पर मैं ये नहीं कहता कि Adani सही है या गलत है, पर ये जो डिसीजन लिया गया है मुझे वाकई में काफी अच्छा लगा। और दोस्तों ये आपके नजरिए में डिसीजन कैसा है और ये एफपीओ सक्सेस होगा या नहीं होगा ये तो आगे आने वाले टाइम में पता चलेगा, पर ये जो डिसीजन लिया गया है आपके नजरिए में कैसा डिसीजन है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों अभी के लिए लेटेस्ट Breaking News यही है Adani Enterprises के एफपीओ को लेकर। और भी कोई अगर चेंजेस आते हैं प्राइस बैंड या उसके बारे में तो मैं आपको जानकारी दे दूंगा, पर अभी लेटेस्ट न्यूज यही आई है कि कोई भी चेंजेस नहीं होने वाले हैं। और दोस्तों और भी कोई लेटेस्ट जानकारी आती है तो मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। बस आप हमसे जुड़े रहिए, बेल आइकन पर दबा के रख लीजिए, Telegram चैनल को ज्वाइन करके रख लीजिए, ताकि क्या है कि आपको स्टॉक मार्केट के अपडेट्स हाथों हाथ मिलते रहेंगे। तो Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगी। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।